कम से कम एक लाख रुपए मटरा बिक चुका है। मोदी भगवान के then.
किसान तो कह रहे हैं कि नमस्कार, आप देख रहे हैं सिर्फखबर और मैं हूं आपके साथ सौरभ त्रिपाठी। इस समय हम आप पहुंचे हैं छोटी अयोध्या। इस जहां पे हम खड़े हैं इस जमीन को ये लोग कहते हैं कि ये छोटी अयोध्या है और अगर हम अपने कैमरे से आपको चारों तरफ दिखाएं तो आपको ये लगेगा भी कि हाँ, हम इस समय राम मंदिर के पास आ चुके हैं। पास में हमारे मंदिर भी बना है और आसपास आपको झंडे दिख रहे हैं। इससे ही आप अंदाज लगा सकते हैं कि हाँ, यहाँ का वातावरण क्या होगा। आइए यहाँ की जनता है, जन, जनता से ही जानते हैं यहाँ इस बार जो विधानसभा चुनाव चल रहे हैं उसको लेकर क्या सरगर्मियां हैं। बाबा क्या नाम है आपका?
हमारा राम अवतार।
राम अवतार, पूरा नाम बताइए।
जी। पूरा राम अवतार अर्कवंशी।
अर्कवंशी।
क्या लग रहा है इस बार किसकी सरकार होगी?
सरकार तो योगी मोदी की होगी। और मैंने सुना है कि बांगरमऊ में एक हिंदुओं का मंदिर टूटा पड़ा था। अखिलेश ने मंदिर नहीं बनवाया, मस्जिद बनवा दी। वो बेचारे तीस लाख इकट्ठा चंदा करके मंदिर भी बना लिया। ठीक, अब वहाँ के कहते हैं अखिलेश को वोट हम नहीं देंगे। लोग कहते थे कि मंदिर जब बनेगा तो हजारों ये मरवा डलते, अगर ये नेता होते, अखिलेश होते, कोई भी नेता होता, मोदी योगी नहीं होते तो हजारों मर जाते, मंदिर बन नहीं पाता। ये उनकी महानता है, उनकी दया है। कुछ समय बाद इस भारत का इतिहास बदलने वाला है, राम राज का झंडा भारत में लहराने वाला है।
वाला है। जय श्री राम, जय जय श्री राम।
तो अगर हम बात करें, आप अर्कवंशी हैं, यहाँ से जो प्रत्याशी हैं सपा से वो भी अर्कवंशी हैं और सपा का कहना है कि उन्होंने जितना विकास किया है बीजेपी सरकार उसी के नाम केवल बदल रही है।
जी जी। हाँ, तो उसी का नाम चलेगा और कोई नहीं। यहाँ से अलका सिंह पचासों हजार के ऊपर निकलेंगे, देख लेना।
क्या लग रहा है आपको?
हाँ, अलका सिंह अर्कवंशी ही होंगी यहाँ से, sandila vidhansabha क्षेत्र से, कोई दूसरा नहीं होगा। ये बीजेपी के या योगी और मोदी के अलावा यहाँ कोई नहीं आ सकता है। साइकिल और या न तो हाथी, कोई नहीं, किसी से कोई मतलब नहीं। हमें जो मोदी जी देते हैं वो हमारे जेब में देते हैं। कोई रिश्वतखोरी, कोई कमीशन खोरी नहीं होती है। हमारे डायरेक्ट खाते में आता, मैं मैं मानता हूँ मेरे जेब में आता है। वही मेरे योगी जी करे, हम उन्हीं की खाते हैं, हम उन्हीं के भी आगे। लोग खाते हैं उसी पतरी में छेद करते हैं, उन्हीं का नमक खाते हैं, उसी पे मूतते हैं, फिर भी शर्म नहीं आती लोगों को।
किसान कह रहे हैं कि वो परेशान है आवारा जानवरों से।
कोई नहीं परेशान है हमारे देश में, कोई नहीं परेशान है। योगी जी के मोदी की राज में, राम राज में कोई परेशान नहीं। छोटा से बड़ा लेकर के सब खुशहाल है हमारे देश में, सबके साथ सबका विकास।
हाँ, सबको साथ सबको विकास।
मोदी जी का योगी जी के साथ में चाहे तन तन उड़ जाए, लेकिन कभी पीछे हटने वाले नहीं है।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राणा प्रताप सिंह अर्कवंशी।
क्या लग रहा है? sandila vidhansabha की अगर बात करें तो कितना विकास हुआ है?
ये sandila विधानसभा से अलका अलका अर्कवंशी विजयी घोषित हो गए हैं, वो घोषित रहेंगे। पचास
अभी तो अभी तो चुनाव तक नहीं हुआ, अभी तारीख चुनाव केवल आई है, अभी से आपने घोषित कर दिया।
नहीं, ये पचासों हजार वोटों से जीतेंगी, उनको कोई हरा नहीं सकता है।
यहाँ से पूर्व मंत्री भी खड़े हुए हैं, कैसे कह रहे हैं आप?
कैबिनेट मंत्री का तो कोई है नहीं, सरकार का उनकी सरकार तो बन नहीं रही है, तो मंत्री जी तो अलका के साथ में लड़ेंगे, लेकिन जीतेंगे अलका अर्कवंशी।
हल्का
तो इससे मैं कहता हूँ सबका साथ सबका विकास। भाई योगी ही मुख्यमंत्री बनेंगे और कोई मुख्यमंत्री नहीं बनेगा।
कोई नहीं बनेगा, कोई नहीं।
अगर विपक्षी पार्टियों की बात करें, लगातार आरोप लग रहे हैं बीजेपी सरकार पर कि इस सरकार में जो अधिकारी हैं वो काम नहीं कर रहे हैं, पब्लिक जाती है उनके पास।
काम कर रहे हैं, अधिकारी क्यों नहीं काम कर रहे हैं?
नहीं कर क्यों नहीं रहे हैं, अधिकारी सारा काम कर रहा है, भ्रष्टाचार खत्म हो चुका है, अधिकारी पूरा काम कर
क्यों नहीं कर रहे हैं? अधिकारी बराबर काम कर रहे हैं, कहने वाले तो कुछ भी कह सकते हैं।
आप विकास की बात करें, अगर हम आपको जिस जहां से हम अभी निकल के आए हैं उस रोड पे भी इतने बड़े बड़े गड्ढे थे।
रहे हैं।
बीजेपी सरकार के दावे थे कि उन्होंने नवंबर में कहा था कि नवंबर में गड्ढे भर जाएंगे, लेकिन अब जनवरी खत्म होने पे आ गई है,
नहीं, कहाँ गड्ढे हैं, पूरा हाईवे रोड बना हुआ है, इस पे पाँच मिनट लगता है, बीस किलोमीटर दस मिनट लगता है sandila से अतरौली जाने में लिए, कहीं
कहाँ गड्ढे हैं? किस जगह पे एक से एक रोड हाईवे बन चुका हुआ है। कौन कहता है गड्ढे हैं? एक से एक फर्निश रोड है,
हमारे sandila में
गड्ढे नहीं है, कहीं भी गड्ढे नहीं है।
कोई रोड गड़बड़ नहीं।
देखो।
हमारे sandila में 300 करोड़ रुपए की सड़कें बनी हैं, 300 करोड़।
लेकिन मेन मेन चौराहे इमलियाबाग चौराहे पे बड़ा सा गड्ढा पड़ा है।
वो टेंडर प्रक्रिया में है, वो टेंडर है, टेंडर में है।
नहीं नहीं हमका बोले अरे नहीं नहीं
दूसरा अभी आपने दादा से पूछा कि वो दूसरे प्रत्याशी सुनील अर्कवंशी जी लड़ रहे हैं।
उसमें दूसरी
मैं बता देना चाहता हूं कि उनका जो जाति प्रमाण पत्र है उसमें वर्मा लिखा हुआ है। आप देख लीजिए, अपने कैमरे में दिखा लीजिए, ये मेरा नहीं है, प्रमाणित किया हुआ तहसील का है। आप प्रमाणित कर लीजिए, ये देखिए तेईस सात दो हजार इक्कीस का बना हुआ है और साफ साफ लिखा है कि सुनील
कैमरे से अगर
जाति को गुमराह जात को गुमराह करने का काम कर रहे हैं।
कुमार वर्मा। जाति को गुमराह करने का काम किया जा रहा है, कुछ नहीं है उनका।
सपा सरकार का कहना है कि बीजेपी सरकार लगातार नाम बदल रही है, कहीं ऐसा तो नहीं बीजेपी ने नाम बदल दिया?
किस, कि, किसके बीजेपी? अरे भाई तहसील मेरा प्रशासन थोड़ी ना मेरा है, आचार संहिता लगी हुई है, उसमें बीसों प्रोसीजर होते हैं, लेखपाल रिपोर्ट लगाता है, फिर कानून को लगाता है, फिर तहसीलदार संशन करता है, ऐसे कि तब एसडीएम साहब वेरिफिकेशन करते हैं।
तब एसडीएम साहब से वेरिफिकेशन होके होता है।
हमारे साथ महंत जी हैं जो इस मंदिर के महंत हैं। महंत जी, क्या लग रहा है इस बार?
नहीं इस बार तो एकदम बीजेपी की सरकार है इसमें कहने की कोई बात ही नहीं है। अलका जी बहुत वोटों से जीतेंगी और एक इतिहास कायम होगा sandila vidhansabha के लिए कि पचासों हजार से ऊपर वोट से जीतने जा रहे हैं।
बेरोजगार लगातार परेशान हो रहे हैं इस सरकार में।
कहाँ बेरोजगार है इस सरकार में?
कौन बेरोजगार सही बात
तो पंद्रह सौ आप पुलिस में बिना पैसा के नौकरी पा गए, एक हजार टीचर आ गए बिना पैसा के।
कहने को कहते हैं
यही अगर नौकरी हुई होती पुलिस की, इटावा मैनपुरी और सैफई के लोग हुए होते,
सफीपुर में हमारे hardoi से,
हुए होते नहीं होता, बिल्कुल
यहाँ का hardoi का कोई माई का लाल नहीं हुआ होता।
हमारे hardoi से एक हजार
सही।
जो भी चयनित हुए हैं।
बच्चे, एक हजार बच्चे पुलिस में चयनित हैं, आठ सौ बच्चे अभ्यर्थी जो है उसमें टीईटी पास करके शिक्षक भर्ती में गए हमारी hardoi से। अगर सपा की सरकार होती तो दस लाख रुपए पड़ता था और सफीपुर में होता और सभी वहाँ जाता। दूसरा क्या होता कि हमारा कितना हुआ, सौ करोड़ रुपए मेरे hardoi से इसका जाता और दो सौ करोड़ इस बार इसका जाता।
अगर हम बात करें आपके इस जहाँ पे हम खड़े हैं, इसका नाम राम मंदिर है,
रामनगर छोटी अयोध्या इसका नाम है। और जिस दिन अयोध्या में नींव रखी गई थी उसी दिन इसकी नींव रखी गई थी। और इस मंदिर का इतिहास ये योगी गवर्नमेंट मोदी गवर्नमेंट की देन है। यहाँ लाल झंडा कोई माई के लाल की औकात नहीं थी जो फहरा देता। ये वो जगह थी, योगी गवर्नमेंट है, हर समाज हर बिरादरी के लोग इज्जत से जाते हैं और इज्जत से आते हैं। सारी बहन बेटी सुरक्षित है, कोई माई का लाल ऐसा सिटियाबाज नहीं है जो टांट कस जाए। यहाँ पे गाय कटती थी, सारा कर्मकांड होता था, सारी बंद हो गई। और ऐसा अभी तक इस गवर्नमेंट के अंदर कोई माई का लाल ऐसा पैदा नहीं है कि कुराफात करके दिखा दे।
हाँ नहीं
24 घंटे के अंदर या तो ठोक दिया जाएगा या तो भोग दिया जाएगा। ये है गवर्नमेंट हम लोगों की।
भोग दिया जाएगा।
इस छोटी अयोध्या जब आपने इसका नाम बताया, क्या इतिहास है इस छोटी अयोध्या का?
इसका इतिहास है, यहाँ पर एक यज्ञ हुआ था पचास पचास साल लमसम पूर्व में, और वो जगह पे यहाँ पे पूरी हवन हुई थी, पूरी घी से इसको नहवा दिया गया था।
हाँ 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 पचास साल हाँ।
इसके बाद यहाँ पे लाल झंडा लगाने की इस एरिया में किसी गांव में किसी की हिम्मत नहीं थी कि कोई पूजा कर
पंगा पंगा लिया था बहुत प्रधानों ने पंगा
आखिर कौन नहीं लगाने दे रहा था लगे?
पाए। यहाँ के अब समाज आप जान जाइए कौन नहीं लगाने देगा।
जो मौजूदा प्रधान था वो नहीं
हिंदू के खिलाफ,
जो
लगाने
हिंदू के खिलाफ, हिंदू के खिलाफ यहाँ पे वही समाज बोलेगा जो अल्पसंख्यक होगा, और अल्पसंख्यक में सभी लोग नहीं है, अस्सी परसेंट लोग ऐसे हैं जो समाज को लेकर चलते, कुछ खुराफात तरीके से लोग हैं, यहाँ पर देखना मुश्किल हो गया था।
समाजवादी पार्टी के नेता थे।
लेकिन आज योगी गवर्नमेंट की देन है, सात मंदिर का निर्माण हुआ है, सारा हमारा हिंदू समाज मुस्लिम समाज आता है, सर झुका के जाता है।
जाता है।
उसी का नाम रामनगर छोटी अयोध्या है, उसी का नाम योगी या मोदी गवर्नमेंट है।
जय श्री राम, जय श्री हाँ,
क्या क्या बता रहे थे आप, बताइए क्या लग रहा है, कितना विकास है?
अरे भाई जी यहाँ विकास बहुत बढ़िया है, यहाँ क्या दिक्कत है? दुर्घटना तमाम हो रही थी वो वो भी यहाँ बच रही हैं।
कौन कह रहा है दुर्घटना बज रही है? रिकॉर्ड उठा के देखिए।
कहाँ की दुर्घटना हो रही
आप देखिएगा यहाँ जिस साल से ये जो राम मंदिर बना है जब से ये तब से यहाँ पे आए दिन साल नहीं गुजरता था आदमी निपट जाता था यहाँ पे। भाई जी जब से मंदिर बना है आज तक कोई दुर्घटना नहीं हुई।
आज के डेट में कुछ नहीं है।
महक आ रही है आपके पास।
हम ड्रिंक करते हैं सीधी बात है वो कोई दिक्कत नहीं आप वायरल कर लीजिएगा कोई दिक्कत नहीं।
देखो भाई मोदी जी के अलावा यहाँ कोई नहीं है।
हमारे पास में राजभर समाजवादी राजभर समाज पार्टी जो उनकी है, ओम प्रकाश राजभर की, वही कपड़े आपके लग रहे हैं। क्या लग रहा है इस बार आपको?
हाँ हमका भाई बीजेपी के अलावा कुछ दिखा नहीं रहा।
की बात ना करो।
आपने कपड़े तो राजभर के
नहीं नहीं कोई चीज नहीं है।
कपड़े पहने रहते तो मगर हमका कुछ दिखात नहीं तो हम भैया हम सोचित बीजेपी के देव नहीं सब बेकार है मामला हो जाई।
ए रात भर की बात ना करो यहाँ, वो तो सब दोगला पार्टी है।
और राजभर कोई बात नहीं। और खेती हमारे यहाँ पर कम से कम छः बीघा सात बीघा पक्के है, सब रब्बी खड़ी है, मटरा हमारा टूट नंगचान है, गोरुआ हमारे बरस जाते, हमारे कम से कम एक लाख रुपए मटरा बिक चुका है। मोदी भगवान के then.
किसान तो कह रहे हैं कि आवारा जानवरों से उनकी फसल खत्म हो जाती है।
अरे मोदी भगवान, और देख लो चला टमाटर हमार बाह उठाए, हाँ देख लो चले।
अरे इतना बड़ा टमाटर तो आपको भी स्वीकार होना चाहिए।
वहाँ उठाए अगर ना मिले तो पाँच पेड़ पाँच
मतलब पेड़ पेड़।
अच्छा।
हज़ार रुपया दे अब यह चले चलो पाँच हज़ार दे आप। और टमाटर या का बिराव दस दस किलो। और गोरुआ मोदी मारा।
तो ये टमाटर तो आपने मेहनत की होगी तब आए हैं ये इसमें मोदी सरकार का क्या है?
आए तो नहीं नहीं ये गोरुआ जौन है ये हग डार खाते हैं नहीं।
अच्छा।
घा चल लेते अपन टमाटर पैदा हो जाते।
अच्छा।
चरते हैं नहीं।
आवारा जानवर जो है वो हगते हैं और टमाटर पैदा हो जाते हैं।
हगते हैं चरते हुए उसर पर हिमा चरते कहूँ बैठो हैं ख्यातन हो रहे नहीं चरते।
तो आपके खेत में आवारा जानवर जा रहे हैं तो इससे आप खुश हैं।
खुश हैं गोबर हगत है मारे पाँच ढेर हो जाते बलगर रहे हैं वो टमाटर ये होएगा।
नहीं यहाँ इतने बड़े बड़े काम हुए हैं बहुत छोटा काम हुआ।
उधार भी अत्ता था टमाटर भाई साहब होएगा सही मान लो ये है तीर है आप देख लो चले। तो हाँ और गोरू का अड्डा यू.
हमारी हमारी सरकार ने बहुत सारे काम किए।
हाँ
गोरू का अड्डा आपने बताया ही हो।
यही है।
बीजेपी सरकार के दावे हैं कि जितने भी आवारा जानवर हैं उनको गौशाला में बंद कर दिया गया है। तो फिर यहाँ क्यों?
हम हम बताई साहब सुन लो हमारी बात। हम शीतलहियन का अम्बाव से नहाए जाते न हमारे शीतलहियन का। तो कसाई लोग गैया कट काटत रहे तो हमरे हाथ हमरे हाथे धर दे का कहें? पड़े कटा है पड़े। अरे हम देख लो गौ माता काटे बैठ हैं। और हम ते कहें पड़े खाए पड़े के ले लो हम ददुआ का करी? होय दादा पड़े कहे पड़े का। तो खून परचून की दुकान धरे पुरिया बेच रहे पुरिया पुरिया।
जय जय श्री राम।
अब जलवा है भाई।
क्या बता रहे क्या लग रहा है आपको?
कुछ नहीं लग रहा। देखिए सपा बसपा कहीं लड़ाई में नहीं है बस अब। आप ये समझ लीजिए कि अखिलेश जी दुनिया में अपना समर्थन मांगे कहीं नहीं मिला करहल गए हैं। आप देख लेना करहल बहुत बुरा हारेंगे जमानत नहीं बचेगी उनकी। उनकी जब घर की बहू बेटियाँ हमारी पार्टी में आ रही हैं स्वयं सुरक्षित नहीं है क्या लड़ेंगे चुनाव हमारी समझ में?
वहाँ सुरक्षित नहीं बहु बेटियाँ।
बौखला गए हैं एकदम। बिल्कुल बौखला। स्वामी प्रसाद मौर्य जी को देखिए पार्टी छोड़े। आज स्थिति ये हो गई कि वहाँ से उनका फिर भी टिकट नहीं हो रहा है लड़के का फिर भी कट गया। अब अपनी जिस पार्टी में गए उसके खिलाफ धरना दे रहे हैं।
ओम प्रकाश राजभर इस क्षेत्र से लगभग पाँच सालों से दौरा कर रहे हैं यहाँ से।
हम्म हम्म
यहाँ से वो अपनी मजबूती बता रहे हैं।
हम्म।
क्या लग रहा है आपको?
कुछ नहीं है।
अर्कवंशी आप भी हैं और वो भी।
ये भाई साहब क्या मतलब है कौन सी?
है तो वह हमका जनता
होने से क्या होता है?
ओम
ही नहीं।
काम किसने किया है? विषय ये है कि काम किसने किया?
ओम प्रकाश ओम प्रकाश ओम प्रकाश राजभर जी जहाँ से आते हैं भाई साहब वहाँ पर मेरी ससुराल है जहुराबाद विधानसभा का रहने वाले हैं। मैं पचास गाँव का नाम बता सकता हूँ वहीं का रहने वाला मैं भी हूँ। इस आदमी का वो क्रेडिट है कि भगवान ही मालिक है जहाँ पर रहेगा वो पतरी साफ़। यही ओम प्रकाश राजभर ने मीटिंग में कहा था कि जो अपनी माँ बहन की कांच खोलेगा जो समाजवादी पार्टी का वोट देगा।
बिल्कुल वो समाजवादी पार्टी को वोट देगा। आप पुराना रिकॉर्ड देख लीजिए।
आज वही कौन मुँह से कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी का वोट दो?
अपन बचा पावा तो बचा पाओ राज भर रखो छूटे नहीं।
अपने लड़की बेटी तक की बात कही थी ऐसे आदमी की बात कहते हैं।
नहीं कभी राजभर जीते ही नहीं।
ये जहुराबाद से लड़ेगा नहीं जहुराबाद से भाग जाएगा इसकी जमानत जब्त हो जाएगी गाजीपुर में।
अरे कहीं से लड़े कहीं से लड़े। आज से पहले आप रिकॉर्ड उठा करके देखिए कि राजभर जी कहीं चुनाव ही नहीं जीते।
ये जहाँ से भी लड़े इसकी हैसियत मालूम हो जाएगी।
जब मेरी पार्टी में आए पहली बार विधायक बने पहली बार।
आप युवा हैं क्या लग रहा है इस सरकार में युवाओं को कितना रोज, रोज़गार मिला?
इस सरकार में युवाओं को रोज़गार ही रोज़गार है। कौन कह रहा है रोज़गार नहीं है?
कल की अगर बात करें, कल ही काफ़ी युवाओं पर लाठियां चार्ज हुई,
कहाँ
नहीं वो
वीडियो वायरल हो रहे हैं, तो उसको क्या अगर आप कह रहे हैं
वो वो उपद्रव कर रहे हैं, ट्रेन फूक रहे हैं, सरकारी संपत्तियों को जो है आग लगा रहे हैं।
जो सरकारी संपत्तियों को जब नुकसान पहुंचाएंगे आप तो आपके ऊपर क्या फूल बरसाए जाएंगे?
परीक्षा होने से पहले ही पेपर लीक हो रहा है,
ये तो एक एक बार लीक हो गया, पुरानी सरकारों में तो हर बार लीक होता था, उस पर कार्रवाई भी की
ये तो एक बार हो गया ना।
केवल एक बार हुई है, तो आप खुश हैं सरकार?
गई।
उस उसमें जो है कोई बचा नहीं, जो उसके दोषी थे वो सज़ा काट रहे हैं।
जैसा कि आपने सुना, ये छोटी काशी के नाम, छोटी अयोध्या के नाम से जगह बताई जा रही है और प्रतीत भी यही हो गई। और यहाँ से जो लोग हैं, इन लोगों ने अपना मत बताया कि ये लोग किसकी सरकार देखना चाहते हैं। hardoi से सिर्फखबर के लिए सौरभ त्रिपाठी।